हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Smart Tech Platform. फ्रेंड्स, आज के इस video में हम लोग pm kisan samman nidhi yojana के बारे में बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, pm kisan samman nidhi yojana को लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है। जी हाँ फ्रेंड्स, किसान योजना में अगली किस्त मिलेगी या नहीं मिलेगी इसका लिस्ट जारी हो चुका है। जी हाँ फ्रेंड्स, pm kisan samman nidhi yojana का सातवीं किस्त का लिस्ट आ गया है और उसमें आप अपना नाम चेक कर लीजिए कि आपका लिस्ट में नाम है कि नहीं। अगर नहीं है तो आपको सातवीं किस्त का पैसा नहीं मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, किसान योजना में अगली किस्त मिलेगी या नहीं, चेक कर ले लिस्ट में अपना नाम। आ गया सातवीं किस्त का लिस्ट। तो ये सातवीं किस्त का लिस्ट जारी हो चुका है किसानों के लिए और उनका जो है लिस्ट में जिन जिन किसान भाइयों का है उन नाम, उन सभी किसानों को जो है नवंबर में सातवीं किस्त का पैसा मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज के इस video में इसी के बारे में आपको पूरी डिटेल में जानकारी देंगे कि आप किस प्रकार जान पाइएगा कि आपका सातवीं किस्त में लिस्ट में नाम है कि नहीं, किस प्रकार चेक कर पाइएगा, ये आपको बताएंगे। तो video में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए और अभी तक आपने हमारे चैनल Smart Tech Platform को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हर video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। video अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। और अगर आपको pm kisan रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए, हम उसका जवाब आपको जरूर देंगे। तो चलिए आज की इस video को शुरू करते हैं। तो ये जो है एक न्यूज़ में दिया हुआ था, एक आर्टिकल में, उस न्यूज़ में आपको सबसे पहले ले जाएंगे, फिर आपको बताएंगे कि आप लिस्ट में नाम चेक किस प्रकार कर पाइएगा। तो चलिए उस न्यूज़ में ले चलते हैं पहले। तो यहाँ पर हम लोग उस न्यूज़ में आ गए हैं। ये जो न्यूज़ दिया हुआ था ये आपका हिंदुस्तान लाइव का ई, ई पेपर में दिया हुआ था। यहाँ पर आप देख सकते हैं, pm kisan samman nidhi की अगली किस्त मिलेगी या नहीं, चेक कर ले लिस्ट में अपना नाम। तो pm kisan samman nidhi yojana में आपको अगली किस्त मिलेगी या नहीं, चेक कर ले लिस्ट में नाम। लिस्ट जारी हो चुका है सातवीं किस्त का। pm kisan samman nidhi के तहत अब तक केंद्र की मोदी सरकार ने देश के 11 करोड़ किसानों के बैंक अकाउंट में तिरानबे हज़ार करोड़ रुपये भेज दिए हैं। तो pm kisan samman nidhi के तहत अब तक केंद्र की मोदी सरकार ने देश के 11 करोड़ किसानों के बैंक अकाउंट में तिरानबे हज़ार करोड़ रुपये भेज दिए हैं। आज़ादी के बाद पहली बार किसी सरकार ने इतनी बड़ी रकम सीधे किसानों के हाथ में दी है। तो आज़ादी के प-, प-, बाद पहली बार किसी किसान, किसी सरकार ने इतनी बड़ी रकम सीधे किसानों के हाथ में दी है। अब तक करोड़ों किसानों को सालाना मिलने वाली छः हज़ार रुपये में से दो दो हज़ार की छः किस्त जारी की चुकी है।
तो अब तक जो है छः हज़ार रुपये सालाना मिलने वाली रकम जो है दो दो हज़ार रुपये की छः किस्त जारी हो चुकी है। सातवीं किस्त अब नवंबर तक आनी है। अगर आपने योजना के तहत अपना नाम रजिस्टर करा चुके हैं तो घर बैठे pm kisan samman nidhi की ताज़ा लिस्ट अपना नाम चेक कर ले। इससे चेक करने का तरीका बेहद आसान है। तो अगर आपने रजिस्ट्रेशन कराए हैं तो नया लिस्ट में नाम आपका चढ़ा है कि नहीं, ये आप घर बैठे आसानी से चेक कर सकते हैं। तो लिस्ट में नाम चेक करने का स्टेप जो है यहाँ पर आप दिया दिया हुआ है। पहले यहाँ आपको बता देते हैं, फिर आपको दिखा देंगे कि आप किस प्रकार लिस्ट में नाम चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको pm kisan की official website P M Kisan dot G O V dot in इसमें जाना होगा। इसमें जाने के बाद होम पेज पर मेनू बार देखे देखे और यहाँ पर फार्मर कॉर्नर पर जाइए। तो pm kisan के ऑफिशियल वेबसाइट में जाने के बाद आपको फार्मर कॉर्नर के ऑप्शन पर जाना होगा। उसमें जाने के बाद लाभार्थी सूची मतलब beneficiary list का एक ऑप्शन मिलेगा, उसमें आपको क्लिक करना होगा। अगर इंग्लिश में है तो आपको beneficiary list और हिंदी में अगर आपका है तो वहाँ पर लाभार्थी सूची का लिंक मिलेगा, उसमें आपको क्लिक करना होगा। उसमें क्लिक करने के बाद आपको अपना राज्य, जिला, उपजिला, ब्लॉक और गांव जो है सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपको इतना भरने के बाद आपको गेट डाटा, गेट रिपोर्ट पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही आपका उस गांव का पूरा लिस्ट आ जाएगा, उसमें आप चेक कर सकते हैं। आपका उसमें बहुत सारा पेज रहेगा, एक दो तीन चार। अगर फर्स्ट पेज में आपका नाम नहीं है तो सेकंड पेज में देखिए, सेकंड में नहीं थर्ड पेज में देखिए। इस तरह से आप नाम चेक कर सकते हैं। तो इस प्रकार आप नाम चेक कर लीजिए कि आपका नाम है कि नहीं। फिर नीचे दिया हुआ है इस आर्टिकल में योजना में महत्वपूर्ण बदलाव, और योजना में कुछ बदलाव हुआ है, जोत की सीमा खत्म। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 24 फरवरी 2019 को जब अनौपचारिक तौर पर योजना की शुरुआत की गई तब इसकी पात्रता की शर्तों में लिखा गया कि जिसके पास कृषि योग्य खेती दो हेक्टेयर पाँच एकड़ है उसी को लाभ मिलेगा। मोदी सरकार ने इसे जोत की सीमा खत्म कर दी है। इस तहत इसका लाभ 12 करोड़ से बढ़कर 14.5 करोड़ किसानों के लिए तय हो गया है। योजना की दिसंबर 2018 से प्रभावित है। अनुमान है कि इस साल नवंबर तक कुल सहायता रकम बढ़कर एक लाख करोड़ रुपये से अधिक हो जाएगी। तो इस योजना के तहत जो है पहले एक जो है योग खेती करने की जो था दो हेक्टेयर खेती आपका ज़मीन होना चाहिए था। दो हेक्टेयर ज़मीन नहीं होने से आपको लाभ नहीं मिलता था, लेकिन ये जो है जोत सीमा ख़त्म कर दी गई है। पहले जो है बारह करोड़ से बढ़कर अब चौदह पॉइंट पाँच करोड़ किसान इसका लाभ ले सकते हैं। योजना जो है दिसंबर 2018 से प्रभावित है। अनुमान है कि साल इस साल के अंत नवंबर तक जो है कुल सहायता रकम एक लाख करोड़ रुपये हो जाएंगे।
फिर नीचे दिया हुआ है ऐसे करें अपना खाता, ऐसे चेक करें अपना खाता। आप अपना खाता किस प्रकार चेक कर सकते हैं। सबसे पहले pm kisan की official website P M Kisan dot G O V dot in पर जाइए। यहाँ पर आपको राइट साइड पर फॉर्मर कॉर्नर का विकल्प मिलेगा और यहाँ पर beneficiary status आपको मिलेगा। beneficiary status के ऑप्शन पर क्लिक करें, यहाँ एक नया पेज खुलेगा। यहाँ नया पेज में Aadhaar number, bank account number या तो मोबाइल नंबर से आप सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद वहाँ पर डालने का रहेगा वो वाला नंबर डाल दीजिए। फिर आपको गेट डाटा पर क्लिक करना है। गेट डाटा पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपका beneficiary status ओपन हो जाएगा। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको सभी ट्रांजैक्शन की जानकारी मिल जाएगी, यानी कौन सी किस्त कब आपके खाते में आई है और किस बैंक अकाउंट में क्रेडिट हुआ है, ये सब आप वहाँ पर जान पाइएगा। छठी किस्त से जुड़ी जानकारी भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी और छठी किस्त से जुड़ी जानकारी भी मिल जाएगी। यदि आपका F T O is generated and payment confirmation is pending लिखा हुआ दिख रहा है तो इसका मतलब है कि फंड ट्रांसफ़र की प्रक्रिया शुरू हो गई है। ये किस्त कुछ दिन के अंदर आपके खाते में ट्रांसफ़र हो जाएगी। तो अगर आपके पेमेंट स्टेटस में F T O is generated and payment confirmation is pending बता रहा है तो इसका मतलब है फंड ट्रांसफ़र की प्रक्रिया जो है शुरू हो गई है और आपके अकाउंट में कुछ दिन के अंदर पैसा आ जाएगा। तो इस प्रकार जो है आप दिया हुआ है यहाँ पर। तो अब बात आता है कि आपको दिखा दें कि आप किस प्रकार चेक कर पाइएगा कि आपका जो है beneficiary list में नाम है कि नहीं। इसके लिए सबसे पहले आपको pm kisan के official website P M Kisan dot G O V dot in पर आना होगा। इसमें आने के बाद नीचे स्क्रॉल करते हुए जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं फॉर्मर कॉर्नर का ऑप्शन मिल गया। यहाँ पर आपको यहाँ पर नीचे एक मिल जाएगा beneficiary list, अगर इंग्लिश में है तो, और अगर हिंदी है तो लाभार्थी सूची यहाँ पर लिखा हुआ रहेगा। इसमें आपको क्लिक कर देना है। इसमें क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारा ऑप्शन सिलेक्ट करना है, state, district, sub district, block, village. तो चलिए एक एक करके सिलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं सिलेक्ट कर लिए हैं स्टेट, फिर डिस्ट्रिक्ट आपको सिलेक्ट करना है, फिर आपको सब डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है, फिर आपको ब्लॉक सिलेक्ट करना है, फिर आपका जो है विलेज सिलेक्ट करना है, फिर आपको गेट डाटा पर क्लिक करना है। जैसे गेट डाटा पर क्लिक कीजिएगा यहाँ पर लिस्ट आ जाएगा। यहाँ पर एक ही किस, किसान मतलब कुछ ही किसान का नाम है। फिर दूसरा गांव का आपको दिखाते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें देख देखिए इसमें जो है और बहुत सारा किसान है। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं इसमें और पेज है। अगर इस पेज में आपका नाम नहीं है तो यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करते हुए जाइएगा, यहाँ पर बहुत सारा पेज है, यहाँ पर क्लिक कीजिए। फर्स्ट लिस्ट में नाम नहीं है, सेकंड में आप देख सकते हैं। तो इस प्रकार आप अपना लिस्ट में नाम चेक कर सकते हैं। तो इस लिस्ट में नाम है तो आपको सातवीं किस्त का पैसा मिलेगा, अगर नहीं है तो आपको नहीं मिलने वाला। तो फ्रेंड्स, तो आज की इस video में बस इतना ही। video अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अभी तक आपने हमारे चैनल Smart Tech Platform को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हर video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आज की इस video में बस इतना ही। थैंक्स।